ओए गाइस नमस्कार मेरे नाम संजीव पांडे हैं और आज हम लोग गाजियाबाद IS Academy और हम कह सकते हैं UPSC Connected Platform पर इसलिए खटे हुए ताकि हम सभी लोग UPSC के बारे में जानकारी ले सकें आज का जो समिनार का मुद्दा है हम लोग UPSC IS के बारे में वो सारी बाते समझें या वो सारी बाते जानेंगे जो कि आप लोगों को जानने की बहुत सक्ष जरूरत है UPSC के बारे में मैं आप सभी लोगों से वन बावन नाम लूँगा आप अपने माइक को इन्म्यूट करेंगे और अपनी इंडिड़क्शन देंगे तो शुरुबात करते हैं पूजा व विश्वास वन बावन प्लीज आप कहां से जूड रही है यह जुरूर बताईएगा पूजा विश्वास सुन पा रहे हैं आप I think audible नहीं है आप सुनाली आप प्लीज अन्ब्यूट केजिए और हाँ जी सुनाली विश्वास सुनाली आप सबी लोग का सुनाली आप सबीड़ा का स्वागत है प्लीज आप लोग अपना चैट पे अपना नाम और अपना लोकेशन प्लीज डाल दीजे ठीक है कुछ लोग है जिनका अभी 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 अधिनिटी नहीं है हम लोग के पास प्लीज अपने अधिनिटी प्रिवील कीजे OnePlus 7 Pro प्लीज आप बताईए आप कौन है कहां से चुड़े हुए अधरवाइस मुझे आप फूरास से बहां निकालना पड़ेगा अधर अधर बादेगा से क्योटी डिजन सादियर यह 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 विश्टिस वंफर संफ वो अधर रहूर रहूर अधर अधर तैट तो शुरुवात करते हैं आज की लॉट की आप सभी लोग प्लीज आप लोग अपने बताईए कि आप लोग यूपीएसी के बारे में क्या जानते और किस तरीके जो, can you hear me? guys, please up the cameras on because its not good to talk you know to talk with darkskins please up the cameras, come face because its going to be 1 to 1 conference otherwise we can talk about phones Please up the cameras on Welcome Rahul Rana, Welcome Sonal Yadau Welcome Pankaj Nayak you guys in the same place Vikas please open up your camera Vikram Gupta, Deepak, Krishnow, Payal, Abhay Kumar everybody please turn on आपके पास एक option है आप उसे करिएगा मैं क्लास को स्टॉप करूँगा और उसी के साथ साथ जो हम लोग हम बात करेंगा आगे तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं मेरा नाम संजीफ पांडे हैं I am the founder and director of UPSC Connect and गाजियबाद I.S. Academy both apart from that I have qualified this paper twice थीके मैं दो बर इंटर्वी में जा चुका हूं 2012 में 2013 में and in 2012 I had anthropology and history as an optional and in 2013 I had anthropology as an optional fine so I am guiding people like you I am getting experience like you since a long time since a long long time fine आरस दूबे जी welcome so आज हम लोग बात करेंगे strategy के ऊपर UPSC को qualify करने के लिए सबसे important skill क्या चाहिए आप लोगे साब से प्लीज वन बाद वन अभी मन नहीं हूं UPSC क्वालिफाय करने के लिए पहली सबसे important skill क्या चाहिए आपको सबसे important skill क्या चाहिए आपको स्मार्टवक प्लीज एक बार बताईए नाम बताईए अपना My name is Manas Sonjan Khomari from Odisha Okay, okay, yes Manas, yes, smart work को अब कैसे define करते हैं Like pen shirt, pen, coat work, pen के पढ़ाई करने का ऐसा कुछ No, sir To apply sortering method in NCRT Like Ames, Noxmican, various optional subject like anthropology, political science, etc Okay, okay, good enough Guys, देखो, आजकल जो है, हर कोई smart work की बात कर रहा है Smart work को define करने कोशिश कर रहा है, but what is smart work? Smart work is basically, it is a sort of organized work UPSC का अगर आप syllabus देखोगे तो UPSC और SSC में जो difference होता वो यह होता है कि UPSC में, SSC में आपसे पूछा जाएगा आपको एक काम बहुत important तरीके से करना है कसी भीचीज़ को open नहीं छोड़ना है open-ended किसी भीचीज़को नहीं छोड़ना है आप समझ रहे मीरी बात ? open-ended किसी को नहीं छोडना है generally हमुचARON के साथ क्या दिक्कत होती है मैंने generally कई सालों साथ मैं बच्चों को GUIED कर रहा है मैंने इस चीजD notes करी है कि बच्चे क्या करते हैं, आज पॉलिटी पड़ रहे हैं, दो दिन पॉलिटी पड़ी, उससे बाद ओब गए, उसके बाद उन्हें कोई और सब्जेक्ट ओपन कर दिया, तो ऐससे क्या होगा, कुछ ताइम के बाद आपको दिखेगा कि आपके सारे सब्जेक्ट ओपन हैं, क्लोस कोई नहीं हुआ, और जब क्लोस कोई नहीं हुआ, इसका मतलब क्या होता है, कि आपके सारे सब्जेक्ट ओपन हैं, और आप लोग ने खिशिडी पका दिया है, मैंने समार्ट वक अभी वच्चे ने बोला, मानेश ने ओड़िसा से हमसे जोड़े हैं, उन्हें हमसे कि हमें स्मार्ट वक करना चाहिए, स्मार्ट वक की जो बेसिक डेफिनेशन है, स्मार्ट वक की जो बेसिक डेफिनेशन है, वो यह है, कि हमें कोई भी चीज ओपन एंड नहीं चोड़नी है, दूसरी चीज, ओगनाइस का मतलब क्या होता है, वेल ओगनाइस्ट, वेल ओगन प्रॉपर अर्जमेंट अफॉल माटेरियल्स, नॉट्स, मॉड्यूल्स अब किस तरीके से पढ़ना है किस टाइमिंग में पूरा सेडियूल बना कि ये शेडियूल तो हम लोग वैसे हैं वी अलार इंडियन्स and we are very good at making strategies बहुत अच्छे हैं हम लोग strategy बनाने में बहुत अच्छे हैं पेन पेपर लिया बना डाला कि देड़ साल में UPSC क्राइक हो जाएगा बट अल्टिमेटली वह एक्जिक्यूट नहीं हो पाती है ये बात अगरी करते हैं कि हम लोग execution में कुछ आदा अच्छे नहीं है when it comes to execution एक्जिक्यूशन हम लोग हम लोग थोड़ी से दिलाई बरते हैं तो आप एक बात समझी है मैं यहां पर जो आप से जोड़ा हूं मैं आप मैं आप से उन तमाम तरह की चीज़ों पर डिसस करने बाला हूं जो की इस तरी कमी होती है अगर आप लोग इन सभी चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो आप लोग की पढ़ाई जो है बहुत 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 तरीके से आप इसमें आगे बढ़ पाएंगे ठीक है मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट कर रहा हूं जिसके कैमरे ओपन नहीं है प्लीज अप अगर आप लोगों से एक तरीके से फेस टो फेस बात कर सकूं गरेक्ट तो गईस यूपीसी में कौलिफाई करने के लिए देखो हमारे पास तीन सेजस होती है पिलिम्स होता है में सोता इंटर्वी होता है ठीक है तो पिलिम्स के लिए मेरे इसाब से आपको हंडेड कैसे प्रिपेर हो जाएगा वही मैं बोलता हूं मेंस के लिए कम से कम आपको साथ से आठ मेने देने चाहिए तो यह एक यह जो टाइम लाइन नमने डिफाइन की है अगर आप आठ महीने और चार महीने को जोड़ दोगे तो आपके बारा महीने पूरे जाते मतलब एक साल पूरा हो जाता है UPSC में अगर आप ओवराल सब्जेक्ट देखोगे अगर आप GS को बेकडाउन करते हो तो अकेले 20 सब्जेक्ट खाली GS में निकलाते हैं उसके बाद अगर आप ऑप्शनल को जोड़ दो उसके बाद आप CC8 को जोड़ दो उसके बाद कॉलिफाइं को पर केंट चाहते हो कि इसको हम फास्स पॉरवर्वर्ट तडीके से करें आगे चलके कोई है तरीका कोई है तरीका कोई है थरीका फास्स फॉरवर्वर्टार स्काइब लुद हो जाना ची हाँ में ऑप इफ्या ज़ता नहीं हमारा कॉलिफाइच कॉछ एलश एंड की सब्सक कान जैसी कोई पावर हमारे पास ऐसा कुछ नो सब्सक्राइब में खिलिए जब होगा जब प्रिलिम्स एक्जाम की दो तीन साल पहले प्रियारी शुरी होनी चाहिए एक्जाक्टली बहुत बड़ी बात बोली दो तीन साल मतलब हजार दिन के ऊपर आसपास आपका बात कर र जो बच्चा त्यारी करता है that is a best way out but कुछ लोग हमारे साथ ऐसे भी हैं जो ग्राइजूशिंग कर चुके हैं जो नौकरी कर रहे हैं इस टाइम पर इस टाइम पर हम कहते हैं कि जो मैरेड हैं इस टाइम पर जिनकी जिनकी जनकी जनकी ज़नरेशन आगे बढ़ चुकी है क ये पेपर एक ऐसा पेपर है जिसमें सभी सभी तरह की पढ़ाई के लोगों को सरकार बुलाती है और बोलते हैं अगर आप में एलिजीबिल्टी है अगर आप में कैपिल्टी है तो आप इस पेपर कॉलिफाई कीजिए गौर्मेट इंडिया आपको इंडिया की सबसे बहतर नौकरी प्रवाइड करेगी. अगर आपकी एक्सपेक्टेशन है कि भाईया आपको एक नौकरी दे बहुत अच्छी सी, तो UPSC के भी कुछ एक्सपेक्टेशन होंगी आपसे? ऐसे तो नहीं दे सकती है किसे को नौकरी को नौकरी मैं बताता हूँ, हर साल करीब 10 लाग सकते हमें काली फोर्म भरते हैं, 5олов हेल करते हैं, 15,000 को अपियर शौकर व एक एक नंबर बहुत डराते हैं, लौकर हमारे देटी में माटन इतनी ζादा है ने सब्सक्राप का जाए अंब फास और हो below है विखमेट है तो UTSC रयाग से इंग जनरेशन हमारी इस किसी भी किसी भी नौकरी में बहुत जादा होगा तो उस हिसाब से अगर देखा जाए तो UPSC में कोई भी competition नहीं है वन से आपका films qualify हुआ आपका competition सिर्फ 15,000 लोगों में रह जाता है is that agree कर रहे हैं उस चीज़ को अब आदे जैसे कि मैंने बताए कि लिए हमें 4 महीने बहुत है 4 महीने बहुत है बहुत जाहर है ठीक है? 4 महीने ताफ जब आपकी मेंस की पढ़ाही जो है पहले 8 महीने पूरी हो चुकी है और मेंस के अंधर हमें सबसे ब्से आदा काम कर ना पड़ता है किस पे? बन बताएगा? कि अप्सिनल पे, एसे रैटिंग पे, एथिक्स पे, ठीक है? ये तीन जो पेपर हैं, ये तीन जो पेपर जो है आपके, ऑप्सिनल जिसके अंतर इंक्लूड़िड है, आपका एथिक्स इंटिगर्टी एप पेपर 4, GS4 है और एसे रैटिंग है, अगर आप इन तीनों को 10,000 marks out of 1750 prepared हो जाते हैं, क्योंकि mains examination is 1750 का होता है. आप लोगों को पता है ना चीज? यह मैं आपको पुरा pattern बता हूँ? Pattern किसको नहीं पता? किसको नहीं पता? Pattern सब लोगों को पता है ना कि भाई, पिल्म में कितने-कितने marks पता है? Pattern मुझे मुझे नहीं बता है, मैं बिल्कुल नहीं हूँ मतलब शुरु समझ जाना चाता हूँ. दीपक जी मैं आपको बता हूँगा, मैं अभी कुछ बच्चों को उनके उनसे नाम पूछ रहा हूँ, क्योंकि उनका नाम मुझे चेंज करने पड़ेंगे, और अधरवाइस security reasons है, आप प्लीज रिप्लाई कीजे मेरे को इस पे, चैट पे, एक 4615 EFFEAA से एक बच्ची जूड़ी है, अपना नाम बताईए बिटा, और मैं देखता हूँ किसी का नाम अननेम ना हो, क्योंकि यह security reasons की विए से हमें ये प्रोटोकॉल फॉलो करने पड़ते हैं, ठीक है, एक मिनिट मैं दूसरी पेज पे भी देख लूँ, काफी ठीक है, और कोई, और नहीं, बाकि सारे बच्चों का नाम almost है यहाँ पर, प्लीज अपना नाम बताईए, 4615 EFFEAA, मैंने आपको unmute भी किया है, प्लीज अपना नाम बताईए, पूजा सिंग, ओके, पूजा सिंग, welcome to the class, मैं आपको नाम यहाँ चेंज कर देता हूँ, विको एक 5-10 मिट का हम slot लेंगे, जिसके अंदर मैं आपको pattern समझाऊँगा, बहुत quick तरीके से, और pattern के अंदर ही, PPT के अंदर ही में सारे tips and tricks आपको बताता चला दाऊँगा, अपने pen paper तयार रखिए, और note करिए, जहां लगता है कि मैं speed up हो रहा हूँ, या आप लोगों से अगीन, ठीक है, तो मैं ड्रेक लिए आपको PPT पर लेके चल रहा हूँ, ओए गाइस, PPT विजिबल है आप सबको, PPT विजिबल है आप सबको, PPT विजिबल है आप सबको, तो गाजिवाद AIS Academy की ये PPT है, और ये स्टार्टिंग होती है, मेरे से स्टार्ट होती है, पहले क कि आप जिस टीचर की नीचे आप पड़ रहे हो या समझ रहे हो बाद, उसी कौलिफिकेशन जानना बहुत जुरूरी होता है, तो मैं फाउंडर और और डिरेक्टर हूं, गार्जेबाद AIS Academy, UPSC Connect दोनों का, को फाउंडर हूं, गुडगाओं AIS Academy में, वैद AIS की टीम के में एंडर हूं है, एक्स फेकल्टी हूं वेदानत AIS and Vision AIS का और कई सालों का मेर पस एक्सपीरेंस है बिच्चों को पड़ाने गा, साथी दात हमाई टीम में और भी कुछ लोग हैं, Mr. Dharmpal जी हैं, Mr. Samposh हैं, ये लोग भॉत एक्सपीरेंस हैं इन इन इसें फिल्ड, Mr. Dharm यह हमारे गुरु है और यह हमारे साथ जुड़े हुए यह हमें जगा जगा हमें help करते हैं और आप लोग को भी help करेंगे ठीक है आगे चलते हैं और सबसे पहले जो है जिन जिन बच्चों को pattern नहीं पता है उनके बारे में हम बात करेंगे पैटन में जो है तीन तरह के एक्जाम पैटन में बिचिकली तीन थी सेज़ेस होती है वी है प्रिलिम्स मेंस और इंटरव्यू ठीक है तीनों सेज़ेस के अंदर हमें तीन डिफरेंट तरीके की स्किल्स चाहिए होती है यह स्किल्स आप लोग प्लीज अपने pen paper पर नोट कर प्रिलिम्स के लिए हमें चाहिए logical and analytical skills नहीं है क्यों चाहिए कोई बताएगा what are analytical skills, analytical skills क्या होती है कोई बताएगा हाँ जी बच्चों इतने सारे हो सारे mute पे हो गया आप लोग सुन पा रहे है मिरको आपके दिमाग में logical skills होनी चाहिए logical skills मतलब कि आप पूरा से रहे बस पढ़ेंगे आपको 40% paper आपको आ जाएगा but 10-20% जो question का paper आखरी में बच्चता है जिससे बच्चा pass या fail होता है वो सिर्फ और सिर्फ आपके analytical skills और logical skills के आता है क्योंकि हम लोग वहाँ पर elimination का method यूज करना पड़ता है elimination के तुरू है हम option को eliminate करते हैं और वो elimination हम तभी implement कर सकते हैं जब हमारी skills जो है logical skills जो है बहुत जादा ठीक है हर्श अपना network चेक करो मेरे यहां पर पूरी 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 की पूरी वह आ रही है बैंट्विद पूरी आ रही है आप अपना network चेक करीए एक बड़ ठीक है प्रक्राइब उस्ती कि मेरे इंटी कर ब आकचेस यूधिल्ग कर और यह सबेजनाव का अगारी सवल्समा कि यग से सुर्दी यह प्ली अगारी है और मेध चाहिए तो अई का मतलब क्या Fit implicit Pokhart आपने माइक मूट कर लिजए फ्लीज में अगेन आपसे रपीट कर रहा हूं ठीक है हम लोग बच्पन से जो आंसर राइटिंग करते आ रहे हैं और जो हम अभी आंसर राइटिंग करेंगे इसे क्या फर्क होता है एसे राइटिंग में क्या फरक होता है? येस, Mr. Abhiman, नियू? क्या क्या क्या? Sir, हमें आपे प्रॉपर टेक्निकल वर्ट यूज करने पड़ते हैं जो हम अपने एक्साम में कर सकते हैं प्रॉपर सिस्टम जो वर्ट होते हैं वही हम उस कर सकते हैं Short and concise Short and concise Short and concise तो UPSC में देखो हम लोग जो हैं सभी लोग बच्चे ग्राइजूशन कर रहे हैं या कर चुके हैं ग्राइजूशन में एक चीज सिखा ही जाती है Sorry, यह आरेनी है हमारे कंट्री की हलग बग 90% college में चीज बताई जाती है अगर आपसे suppose करो कोई चीज पूछीगे लेट सेगी पूछ लेगा राफेल के वील के बारें बताओ राफेल के वील के बारें बताओ क्योंकि आप लोग को पताएगी अगर हम इसको नहीं भरते हैं अगर हम शीट नहीं भरते हैं हमारा number कट जाएंगे तो बच्चे क्या करते हैं राफेल के बारें जो चीज पता सब लेख देंगे और इससे क्या होता है तीन साल या चार साल की ग्राजूशन में जब लगातारी चीज करते हो तो आपकी रैटिंग स्किल्स हिंडर हो जाती है बहुत जादा हिंडर हो जाती है जो कि UPSC में पॉसिबिल्टी है नहीं को कि UPSC आपको रिस्थिक करती है word limit से चाहें आपको 150 word में लिखना है चाहें आपको 250 word में लिखना है हर एक question के आगे एक mention होती है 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 yes file you are right हमें हर एक चीज के आगे जो है बहुत बहुत क्रेक्स में और बहुत खूपसूर्थी से लिखना होता है like जैसे होता ने कि जावे दक्तर साहबें वो बोलते हैं क्यों डेरे जिंदगी में क्या होगा कुछ नहीं हो तो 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 जुर्बा होगा है तो मैं आपको यह पर जावे रखते हैं गुलजार बनने को नहीं कह रहा हूं मैं आपको बस यह कह रहा हूं कि आप लोग इतनी practice कीजिए आप लोग कम से कम word के अंतर जादा से जादा elaborate कर सकें यह बहुत important parameter है कम से कम words केंतर जादा से elaborate तभी कर पाएंगे जब आपकी grammar intact है, जब आपकी sentence framing intact है, तीसरी जब आपकी vocabulary intact है ठीक है, कोई-कोई doubt हो, कोई question हो, कोई-कोई contradiction हो, तो please आप बीच में बोल सकते हैं ठीक है, तो ये skill कैसे आएगी, ये skill आएगी with practice, practice, practice अच्छा, आपकी rating skills खराब करने में एक और बड़ी कमाल की एक बड़ी बड़ी अच्छी चीज का भी बड़ा रोल असके अंदर, जो आपके लाइव का पार्ट है, आपके फोन्स का, फोन आप सभी यूज करते हो, वाट्साप सभी यूज करते हो, ठीक है, तो वाट्साप कैसे पढ़ाई चलती है, LOL, TY, THANK YOU, हम लोग हर चीज जो है, अबरिवेट करके चलते हैं, माइक मुट कर लिजए, प्लीज अपने, क्या चलता है उसके उपर, आप समझेए, क्योंकि हम अबरिवेटेड वर्ड लिखते हैं, और कहीं न कहीं, मैंने कई बच्चों के आंसर कॉपी चेक करते हुए, बच्चे अपने आंसर शीट में भी अबरिवेशन लिख देते हैं, तो अबरिवेशन सार नौट अलाओड, हमको यह आदत चेंज करने पड़ेगी, अगर आप सीरिसली चाहते हो कि UPSC का एक्जाम आप कॉलिफाइ करें, तो आपको यह आदत चेंज करने पड़ेगी, और आंसर आइटिंग में करने पड़ेगी, तीसी चीज़ क्या चाहिए होती है मेंस एक्जामिनेशन क्वालिफ और 180 मिलते हैं, तो पर क्वेश्चन आपके पास कितना डाइम आगा है? 9 मिनेट्स, और 9 मिनेट्स में आपको 150 वर्ट लिखने हैं, तो कितने वर्ट होगे? 20 to 150, 3000 वर्ट लिखने हैं 3 घंटे के अंदर, 3000 वर्ट लिखने हैं, तो कैसे होगा यह मैनेज? जब आप लिखते ह तो यह चीज मैंने करी हुई है, मैंने मेंस एक्जामिनेशन के दो बार दिया हुआ है, जब आप लिखते हो आपकी चीज सूच जाती है, this one, this thing, क्योंकि हमें लिखने की आदत नहीं होती है, उसके बाद यहाँ पर यह आपका यह उनिवस्टी एक्जाम का पेपर नहीं है यह आपका UPSC का पेपर है, जिस पर आपका करियर डिपेंड करता है, आगे कि देड़ तो सॉल डिपेंड करते हैं, आगे मतलब देड़ तो सॉल मगद इनके से नेगटिव होता है ज़र्ट तो पूरा देड़ तो सॉल आपका और खराब हो जाएगा, तो कैसे इसको होना चाहिए, कि वह तीन घंटे तक तमाम तरह के सब्जेक्ट से लड़ तके, सब्जेक्ट सुचिंग बहुत होती है, GS1 में अगर बात करो तो आपका हिस्ट्री है, सुसाइटी है, जोग्रफी है, वहीं अगर आप सेकंड में बात करो, GS2 में बात करो तो पॉलिटी, समागी काम नहीं कर रहा है, पहला कोशन जोग्रिफी है कि अगला सुसाइटी पर जाते हैं दिमाग में टेंशन हो गई, एंग्जाइटी भर गई, तो क्या है यह, पहली चीज हमें चीज है, mental practice कि हमारा दिमाग इंट्रेक्ट रहे, हमारा दिमाग तयार रहे कि भीया, आप fail हो गए, you can win एक book है, शीव खेडा साब की बहुत पराणी book हैं 1999 में लाँच हुई थी, और मैं इस book का खासी दिवाना हूँ, और इस book में उन्हें एक बात लिखी है, और यह कमाल की बात है जो हम आप लोगों से शेर करने जा रहा हूं, that winners don't do different thing, they do the same thing differently, मैं repeat कर रहा है, हमें यह समझना है कि हमारे पास mental stamina और physical stamina होना चाहिए, और कोई भी इंसान दुनिया में ऐसा पैदा नहीं हुआ, जो इस दोनों चीज़ें साथ लेके पैदा हुआ हो, उसको जो है चीज़ें develop करनी पड़ती हैं अपने अंदर, यह skills आपको develop करनी पड़ेंगी ही इसको develop तो आप लोग परिश कर जाएंगे मेंस के examination में, और natural सी बात है, इतनी मेहनत आप पड़ रहे हैं, इतने मेहनत आप कर रहे हैं, इतने subjects आप पड़ रहे हैं, तो fail होने के लिए तो कोई नहीं जा रहा है न, exam के अंदर, fail होने के लिए नहीं जा रहा है, तो generally क्या हो होता है, ठीक है, दो qualifying paper हो, तो उसकी बारे में बात करेंगे, हम अभी उसकी बात करते हैं, जो कि basically, हम उसकी बात करेंगा, जो कि basically, आप समझेए कि जो आपकी merit बनाता है, ठीक है, 7500 marks इसमें आते हैं, 275 marks का, 275 marks का आपका जो interview होता है, total examination होता है, 2025 का, और अगर एक general candidate जो ह है, 1000 marks के आपका इसमें ले पाता है, 1000 marks के वो fetch कर पाता है, या कर पाती है, तो उसका selection 100% हो जाता है, in top 100, in top 100 की बात कर रहा हूं, top 100 मतलब IAS, IPS, and IFS, तीन तरह की service होती है, all India service, जो कि top service माने जाती है, UPSC के अंदर, वैसे 24 services offer करता है, बट जो तीन services होती है, वो top services होती है, top services माने समझ रहे हैं, जिसके अंदर IAS होता है, भारतिय प्रशासनिक सेवाएं, भारतिय पुलिस सेवाएं, भारतिय विदेश सेवाएं, Indian administrative services, Indian police services, and Indian foreign services, ठीक है, इंडिया में बस तीन ही है, और यही जोब है, जिसके लिए, वेसी के लिए, आपने, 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 आप किस तरह की personality UPSC आप से expect करती है, very well dressed, clean shaved, लड़कों के case में, लड़कों के case में, लड़कों के case में, very well groomed, इस तरह की personality वो सीख करें, बड़े इची English आनी चीए, कुछ इस तरह का perception है किसी के अंदर, तो बताईए आप, think like an officer, think like an officer, think like an officer, think like an officer, ठीक है, तो इशान मित्तल किस तरह की, किस तरह की, किस तरह की, चीज चाहिए होती है, अचके अंदर, किस तरह की personality चाहिए होती है, कोई बताएए, genuine and bold, genuine and bold, kind of person, like Kangana Runa, किस नहीं बोल ली बाते है, genuine and bold, अपने नाम बताएए, प्लीज, like Kangana Runa, these days, genuine and bold, Malbika, yes Malbika, Malbika, Patnaika, आप महराश्यों से हैं? नई, Odisha, Patnaika, सारे ने, Odisha, ठीक है, तो Malbika जी, आपने जो बात बोली, genuine and bold, नहीं, हमें personality जो चाहिए होती है, genuine personality चाहिए होती है, क्योंकि अगर आप जिसके आगे जा रहे हो, वहाँ 5-6 लोगों का board बैठा हुआ है, सारे के सारे retired ISIFS अधिकारी है, जिन्हों 30-40-40 साल, 30-40 साल नौकरी करी है, ठीक है, उनका जिन्दकी बर काम रहा है कि गलत चीजों को पकड़ना हो, देखते हैं पकड़ लेते हैं, अगर आप उनके आगे जाके फेक करोगे, जूट बोलोगे, आपको पकड़ लेंगे, बोलेंगे, come again, try again next year, एक्चुली अगर बात करें, हमारे पार तीन चैट्स आहिए, एक बार चैट्स देख लेते हैं, उसके बाद हम आगे चलते हैं, ठीक है, यह स्पाइल, ओनस्ती, ठीक है, प्रेशर जहेल सकता है, जया ठकरॉल, समबड, it is okay, ठीक है, तो यह जो चीज़े हैं, अब परस्नालिटी को जज़ करने के लिए, आपकी जितनी नॉलेज है, वो आपके पिलम्स और मेंस पेपर लेकर चेक कर चुके हैं, आपके पास नॉलेज थी, तभी आप उस सेज पर पहुंचे हो, पहली चीज, याद रख ठीक है, अब ऐसा भी नहीं कि आप योगी बनके या फिर आप नागा सादू बनके चलेगे, यह एक बेसिक सेंड़ होता है, ठीक है, वो चीज मैटर करेगी, बट इन लास्ट वो मैटर करेगी, सबसे जादा तो चीज आपसे मैटर करेगी, एक यह जो इंटर्वी होता है, यह एक वाइवावास होता है, जिसके अंदर आपसे बो लोग बात करते हैं, डिफरेंट इशूस पर, करेंट इशूस पर बात करेंगे, इंटरनाशनल इशूस पर बात करेंगे, आप सभी लोगों से एक डीएफ भरवाया जाता है, डीएफ का मतलब होता है, डिटेल अप ॐर्म बर्वाया जाता है जिसके अंदर आपकी सारी जानकरी ले-ली जाती है आपकी मुश्क करके देता हो ना है को कि तो किस तरह का कहना थे कोई बता यहां जो बच्चा मुझे दिख रहा है उससे बात करता हूं पूजya और अभिभाय्य मन्मीऊ आप मुझे बाहर का खाना और उसके बारे में अगर आप बाहरा खाना खाते हो तो आपको यह जी जुरूर पता हुने ज़िए कि फूट सेफटी एफसे एई जो अथार्टी है वो किस तरीके से काम करती है और उसके और उसकी एंप्लिकेशन क्या है पता है कुछ दिस देखना जो भी चीज आप लोग बोलोगे उस चीज के बारे में सारी जानकारी आपको हुने जरूरी है आप बोलते हैं अभी पाईल ने बोला पाईल ने बात बोली कि मुझे कुकिंग बहुत पसंद है अभी मन्यू आपकी क्या है अभी कि सर मुझे गूमना और लीडिंग करना पसंद दें अभी मत बॉला कि सर्स लास्ट टाइम में गोवा गये तो गौवा में फैनी क्या चीज होती है यह थे फैनी कैसे बनती है अच्छे को थ One गोवा में गोवा दो 1 गोवा में जो है पॉर्टेकस पे रहें रोखे में जाथ नॉर्टfik pa कैके साथ गोवे वह जाथ जाध ओमें डहेंट पर नोर्थ ति ति गोवा में जेकां शीकरे कहारा में आता है दो थो फे ऐस्टार्व आप में caus जो भी कर रहे हैं इस टाइम पर आप जो भी कर रहे हैं जो भी आपकी होबी है उसके बारे में सब कुछ आपको जानना ज़रूरी है अगर कोई बच्चा बोलता क्रिकेट खेलता हूं तो क्रिकेट के बारे में सारी जानकरी होनी ज़रूरी है क्योंकि वह आपसे इस तरह से क आप पूचेंगे और आप होबी जो होती है आप आफ कंविक्षिन होती है रादेखियागा अगर अपके चीजेगा अगर आप गिटारिस्ट हैं आप फुट बार हैं आप करते हैं आप cooking करना पसंद करते हैं, तमाम तरह की चीज़ आप करते हैं, इन सभी चीज़े को बारे में जो भी चीज़ आपको पता है, जैसे पाइल ने बोला cooking करते हैं, तो cooking गंदे किस तरह cooking करते हैं, तो organic farming क्या होती है, वहाँ से एक section निकल जाएगा, आपका एक चीज चलाएगा मसालों की तरफ चला जाएगा, मसाले कैसी चीज़े इसके चक्कन है, पूरा आदा वर्ल्ड जो है, कॉलनाइज हो गया तक टाइम पर, इंडोनेशिया हमारा country खुद से, अगर आप modern इंडिया पढ़ेंगे तो आपको इस चीज़ समझ में आएगी, तो interview में पहली चीज आ होना है, और honest होने के लिए जो आपको आपने जो आप पे DF में जो भरोगे न उसको जब तक आप प्राक्टिस नहीं करोगे, तब तक आप उसके अंदों honesty से भरने सकते हो, दूसरी बात आपका जो state होगा, आपके state के बारे में बहुत जानकरी ली जाएगी, आपके state के बा पाकिस्तान को, क्योंकि उसने बहुत गलत नक्षा जो है, प्रिंट कर रखा था, जबकि पहले से इधायत थी कि आप लोग आप सी जगड़ों को इसमें आप नहीं बात करोगे, ठीक है, तो ये इसका repercussion पूछ सकते हैं, कमा तमाम तरह की चीज़े इस तरह की पूछी हई, अभी मन्यों है, को intern, जी सर, आजस्तान को कितनी है, सर एगरी कल्चिर में, इतना वो नहीं हैं, आपर IAT और नीट का ही सिर इतना है रेनफोल सर अलमस्ट अपने 70 to 60 cm और कमाल की बाद को टा की हिस्ट्री क्या है गाइस जिस जगा ज़िए आप शाहिद गाजयवाद से हैं गाजयवाद को गाजयवाद क्यों कहा जाता है तुर्ष यहाँ पर मोहम्मद गाजीजी गा वह था आपसे नहीं पूछा, जिससे पूछ रहा उससे बताएंगा, ठीक, एशान, जस्ट अ मिनिट, ठीक है, ओके, गाजियाबाद में हम, जब हम कहते हैं कि गाजियाबाद इभ एक्सपैंड हुआ, गाजियाबाद में क्राइम रेट इतना उपर क्यों है, अच्छा, गाजियाब क्या होती है, आपके 360 डिग्री में क्या-क्या हो रहा है, उस चीज को आप अबसर्व करते चल रहे हो, ठीक है, हर चीज़ पर आपकी राए होने चाहिए, यह सर, एक्टीब रहना से यह हर टाइम, जलाइक समस्य है कि मतलब देखिए, अगर आपको इंट्रिव्यू के परहूनना शुरू किजी आप, ठीक है, आप गाजयाबाद में रहतों, गाजबाद में क्रायम थे बहुत बड़ा इमिल है, शुन को को लोगों को ट्राफिक का सेंस नहीं है, ठीक है, मैं भी इसीटी में रहता हूं, तो मुझे पता है कि यहां पर ट्राफिक का सेंस नहीं है, कोई भी इंसान कहीं से भी गुसा आता है, बट जब से, अब इसका possible solution क्या होगा, ट्राफिक को solve करने का, हर जगा हो तो हम police constable खड़ा काट के आपको आपके अपके अपके घर भेत दिया जाएगा, और उसके बाद क्या है, रिपरकर्शन के, टाइम दिया जाएगा, टाइम तेक अगर आपने चलान नहीं भरा तो चलान चलागा कोट में, फिर जब आप गाड़ी बेचोगे, जब लाइसेंस रिन्यो कराओग वो यह है कि आपको अपना एडिट्यूट चेंज करना है, और जो सबसे मुश्किल काम होता है, अपना एडिट्यूट चेंज करना, सबसे मुश्किल काम होता है, और ओवरनाइट प्रोसस नहीं होता है, यह कि एवलोशनीर प्रोसस होता है, तो जैसे जैसे आप पढ़ते वैसे वैसे चीजों करते जाएंगे, वैसे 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 आपका जो है, आपका हिसाब करता बहुत होता चला जाएगा. अगरी कर रहे हैं इस चीज़ से ठीक है तो मैं वापिस पीपीट पर जा रहा हूं पीपीट में वैसे कुछ बताने को बचा नहीं मैं लगबख सब चीज़ आप लोग को बता दी है फिर भी एक बार कोई क्रीवी लेते हैं उसके बाद हम नेक्स चीज़ पर चलते हैं तो चारवा तीन सार साल पहले पेपर हुआ था चौबेस अगस्त को उसके बाद जो है दिले दिले उपर आने लग गया में जून में लग फिर से ठीक है तो एक और खमाल की बार बता दो प्रिलम्स एक्जामिनेशन में क्या होता है एक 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 रियल नाइफ का एक्जाम्पल जब आप प्रिलम्स का एक्जाम दे रहे होते हैं तो पहले तो प्रेशर दिमाग में बहुत होता है उपर से अगर आप नॉर्थ इंडिया में रहते हो तो तो तेमप्रेचर भार का 40-45 डिग्री में जून के अंदर उसके बाद आपका खुद का तेमप्रेचर 40-45 डिग्र प्रेशर तो बहुत हाई प्रेशर में हमरे काम करना पड़ता है तो यह चीज 색ес अप्हले से define करेंगे तो अपने बुछों को ज realistically बोलता हूँ कि एक्जाम जिएयसे कि पहले एक्जाम हमारा 3- Pf skills का था तो मैंने बच्जों को बना था है कि tegen Judge से कमरों पे तो पंके धीरे करो और टेस्ट पेपर लगाना शुरू करो रियल टाइम में आपको आदत होनी चाहिए रियल टाइम यह नहीं होगी ना क्योंकि देखो हम जीस एक्जाम के लिए जा रहे हैं हमारा दिमाग रेडी नहीं है हमारा कॉंसेंटरेशन कहीं भी अगर पिगड़ा क्योंकि अगर पचास दिग्री टेंप्रेशन पर आप जाके पेपर दे रहे हो तो बहुत लाइक ली चांसे थे कि आपको ब्लैक आउट हो जाएगा पाने कमी की वज़े से टेंशन की वजय से और होता है बच्चों के साथ बच्चों के साथ बच्चों के साथ ब्लैक आउट हो जाता है एंग्जाइटी से बच्चे ब्लैक आउट कर जाते हैं और पेपर खराब हो जाता है अच्छे से पड़ा लिखे बच्चे अच्छे से स्मार्ट बच्चे जो जी से आरी है जोगरफिय आएगा इस्ट्री आएगा पॉलिटी आएगा साइंस एट एक एकनोमिक साइगा एंड करिंट एफर्स आएगा इन सारे सेक्शन को मिलाके जो है आप से एन्ट क्वेस्ट पूछे जाएंगे दो माक्स के और मैं बता दूं जो कट आफ रहती है जेनल के जनल के उ आपको करना पड़ता है यह पेपर जो होता है क्वालिफाइंग के नेचर होता है क्वालिफाइंग का मतलब यह होता है कि आपको इसमें बस 33% नंबर स्कोर करने होते हैं ठीक है इसमें आप देखो 80 questions पूछे जाएंगे ड़ाई marks के ठीक है माइनस माइनवाइ ठीक है तो आप इसमें से कोई भी दो section उठा लीजे आपका काम हो जाएगा ठीक है आगे चले आगे चले आगे चले नोट कर लिया अगे आपके आपके जो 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 में आप कैसे कमणिकेट कर रहे हैं हमारे आपस के बीच में जो बोलते हैं इन आप संगे जो हम लोग कमिनिकेट करते हैं तो बैसिकली यह चीज़ इसके कोई separate question नहीं देखे गए देखे गए डिश्ग मेंकिंग कोई भी separate question नहीं देखे गए यह दोनों फिर से पूछो आपके वास कड़गी कौई पूछ रहें सर सी सेट का जो मार्क इंक्लूड करते है कि इलिम्स में सी सेट कौलिफाइंग पेपर एगर अगर अगर सी सेट में फेल हो जाओगो तो जीस के फेपर चेक ने करेंगे अपको आपको आपको एटि में से 33 questions आपको correct appear करने होते हैं ठीक है तो यह हमारा है modern exam को आप देख सकते हैं इसमें हमारे दो दो languages compulsory होती है एक language English compulsory होती है और कोई भी एक ऐसी language इंडिन constitution में डिफाइन उसमें सब कोई भी एक ले सकते हैं जैसे उडिसा के बच्चे उडिया ले सकते हैं पंजाब के बच्चे गुर्मुखी ले सकते हैं जो जिन बच्चों नों उर्दू से किये वह उर्दू ले सकते हैं मैथीली ले सकते हैं हिंदी ले सकते हैं तो बात हैं GS के papers पर जीस पेपर 1 में आपसे हिस्ट्री जोग्रफी सुसाइटी पूछा जाएगा, यह पेपर धाइसो माक्स का होगा, इसके नंबर जुडएंगे, इनके नंबर नहीं जुडएंगे, यह पेपर भी कौलिफाइंग इन नेचर होते हैं, मैंने देखो हैं, मैंने के मेंशन करेंग किसा स्थ्री को स्थ्री आपसे ही जुडएंगे, इस देखो है, इस रहे हैं? एक क्तुर्फ इनले मेंुडएंगरी आपि यह पस्की मालएंगे, क्याs पशाइकिन, हाएं हदो किसे बनेखेंगे पूर पीपर ay में आपको तो यह आपको पॉल मैं बिल्कुल सेम रहता है वही आप डहता है बीसी से घ्प जाती है क्लियर 8 परें में इंग्लिस भी ले सकते हमें English compulsory है paper A में कोई भी आपको language नेनी पड़ेगी जो constitution of India गाज़े डिफाइंड है schedule 7, schedule 6 के अंदर ठीक है? by spices languages हैं कोई ना कोई आपको definitely आती होगे ठीक है? बहुत basic सा paper होता है बहुत basic सा paper होता है इसका paper नहीं होता है ठीक है? 9 GS1 में आपको history, geography, society पंड़ी पड़ेगी डाइसों माक्स का paper होगा इसका number चुड़ेंगे आगे चलते हैं GS2 में आपको quality, governance, international relations, social justice इन 4 जगाउसे आपको आपसे questions पूछे जाएंगे डाइसों माक्स का वी paper होता है GS3 की बात करें तो economic development, science and technology, disaster management, internal security, environment इन 5 चीज़ों से आपसे questions पूछे जाएंगे GS paper 4 जो होता है, वो होता है, ethics, integrity and aptitude का होता है और GS paper 5 जो होता है, आपका essay writing आपका एससे राइटिटिगा ये सारे डाइसों माक्स के होते है GS के खेले वेटेज जो होती है, 1.200 नंबर के होती है GS का होता है, GS के 5 papers होते हैं, ठीक है उसके बाद आपका 500 नंबर का एक paper आता है, जिसको हम optional बोलते है एक subject आप लेंगे, उसके दो paper आपको appear करने पड़ेंगे, paper A and paper B ठीक है, ये बहुत सारे बहुत लंबी list है, करी 40-45 subjects की list है आप कोई भी select कर सकते हैं और किसी को options के बारे में confusion हो, जिसके हम बात करेंगे, क्योंकि option बहुत बड़ा part होता है आपकी strategy का ठीक है, और ये तो, ये option का paper जो होता है, तो टोटल मिला के 500 marks का होता है तो आपने कितना हो गया, जिसके हमारे 12.5 होगा हो गया और option हमारे 5.5 होगा होगा है, कितना होगा है 3.5 होगा है जो मैं बता रहा था, clear है ना हो आगे चलते हैं अब लोग बात करेंगे, एक बर सामने आजाएगे अब लोग अब ये सर मैंस में इमेंस आपिण Jcare भी कषिए आप लिए दो मिलाओ प्लीज प्लीज फैज में आपको अपने आपको प्र के अपने, अपने आप प्रिस अपने G petit अजिए प्लीडी हास। इसल्डेश लिए अपने अपनी अपनी आप बता ही बता हैं चवी जी, welcome, आप सारे बच्चे ने जुड़े, हाँ, आप लोगों ना माइक मुट कर ले, बहुत-बहुत धन्यवाद आपका आप लोग होगा, अब आप लोग के कोई-कोई questions है, तो प्लीज मेरे से चाइट बॉक्स में पूछना शुरू कीजिए, आप्सनल के बारे में, हिंदी मीडियम, इंग्लिश मीडियम के बारे में, आंसर राइटिंग कैसे करने हैं, तमाम तरह की जो भी questions आपके दिमाग में हैं, प्लीज आपने चाइट बॉक्स में डालना शुरू कीजिए आप, हमारे पर बहुत सारे questions आने शुरू हो चुके हैं, बहुत अच्छी बात हैं, कहां कहां पर हैं, अभी मन्यों सुन्यों सर रीजनिंग में भी रीजनिंग भी आती हैं, हाँ जी अभी मन्यों जी रीजनिंग आती है, अप्टिटूड का मतलब होता है आपकी learning capacity, आप कितनी कितनी learning capacity करते हैं, सर इस दिर पॉसिबल्टी जर सीचेट क्लियर ना हो, नहीं नहीं, सीचेट क्लाक है, अगर कौलिफाइ नहीं करोगे तो आपका GS करेपर चेक नहीं करेंगे, और सीचेट से घबराओं मत, महिमा चाबडा, आप किस तरह की books की suggestion मांगते हैं, क्योंकि हमने 26 subjects रिसकत करें, कौन-कौन subjects चाहिए, रहुल जी, मैं आपको सीचेट की personally, आपको मैं बताओंगा किस तरह सीचेट approach करना है, सीचेट में आप news paper पढ़ना शुरू कर दीजे, news paper को जब comprehend करेंगा, तो comprehension आपका already बहुत बहतर हो जाएगा, और comprehension जो होता है, more than 50% of the paper होता है, तो खाली अगर आप वो भी कर लेंगे, तो 40-45 questions आप और आम से appear कर पाएंगे उसके अंदर, ठीक है, संदीब चौधरी जी बात करें, मैं UP pieces के लिए apply करना चाहतू, संदीब चौधरी जी कहां पर रहें आप, एक बर अपने हाथ raise किजी आप, मुझे दिखने रहें आप, काफी भी लोग हैं आज हमार पास, संदीब चौधरी जी, एक मेंट कहां पर रहें, अब भी आप संदीब चौधरी जी आपके पास में भी आ रहें, जैया जी, प्लीज अन्मूट कीजे अपने आपको, और अपना question पूछी है, क्योंकि आपना अच्छा question पूछा है बहुत, जैया ठुकराल जी, प्लीज प्लीज कम आएद और प्लीज आसक और प्लीज आसक और प्लीज जैया ठीज आपका बेगराउंड किया था? क्योंकि मेरी बहुत बच्चों से बात चलती है, थोड़ा सा प्रिमाइंड करादी जैया प्लीज मैं एकिनोमिक उनस्की आपाओ, तो वाइव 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 प्लेज उनस्की अप्लीज वाइव वाइव वाइ। छॉट्यूज में खिल तैय। पर लोजी का यह बहुत है। वाइव वाइव आएंट जे यहाँ था आपार्टोवेस्टे आपके तोड़ा हिस्टॉरिकल पार्थ है थोड़ा सोशल पार्थ है बायलोजी पर थोड़ा एंपरसाइज जादे किया हुआ है लोगों ने देखिए अब मैं आपके आंथर को हां बट अजार अजार पढ़ने के बाद पूरा कोशन पूछेजिए सॉरी मैं आपको इंटरप कर दि इंटरपलोजी पार्थ है का बट गाट स्पीनी मैं जार झाला करता हुआ है, पर सोशल वाल पार्द कि दौ और 세फट शंळी का फीन सुषिल सुकता फीर्ट के बाद एन बट देक में कर दो न गो शलाजिट है वोजटे बहुत होते हैं मैं समझता हुं सुटे शोचिलिव लाइक इंडिन ट्राइबल्स के बारे में पूछा जाएगा उसके अंदर और जो और पूछा जाएगा इंडिन सुटाइटी के बारे में ठीक है जाएगा अगला क्वेश्चन मैं लेता हूँ आप बच्चों का आप एक बच्चे नहें पाइल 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 ने कोई मैं पहले संदीप जी कहां पर रहें आप आप मुझे दिखे ठेगें संदीप जी आप यूपी पीचे सप्लाई करना चाहते हैं आपकी एज कितनी हैं संदीप जी कहां पर रहें आप एक बर अपना हाथ रेज कर लीजिए आप मुझे दिख जाएंगे आप अब यही पर हैं संदीप जी आप सुन पा रहे हैं मिरको कि अगला जो चीज है हमारे पर पायल जी नम से पूचा है कि सर इसका उल्टा कूश्चन पूचा है पायल जी ने कि अगर हमें हिंदी से पेपर दूँ तो आप इंग्ली बिलकुल ऐसा कर सकते हैं अचा मिट थिए हैं इंगलेश का इंग्लेश हिंदी 시청 की अंचंव मेंतर्थ के यह ऊचे थैप्छा करते हैं ऐसे कोई यह कि आपने ऐसे जो भी यूज़ करें सामने वाले को चीज समझ में आने चाहिए तो अपना एक्सेशन जो हो बहुत बहुत बहुतर तरीके से बोलना है यह कभीर दास का दोवा मुझे याद आता है यूपी एस और पर्सक्रेक्टिव से मुझे लगता है कि यूपी आपने जो की बोले जान, दिये तरा जो तोल के फिर मुख बाहर आने, ठीक है, ये कभीर दास ने एक बात बोली थी, जो मुझे लगता है कि UPSC का उन्होंना देख लिया था कि इंटर्वी होगा आगए चलके, तो मैं उनके लिए एक बात बोल देता हूं, तो उनके लिए बात बोल तो मुझे जो क्यांत मैंना चाहिं, कहां है सक रिए अपना हाथ रिष्क कीजें, ear our internet, region highusan biliakam orikan are our आगे तो इना सारे बच्चेया आच तो, यह बात आख तो बहुत हैं आपको आपको करता हूं आपका बेग्राउंड क्या है इसमें आपको आपको ड्राइजीजिन एकเौल रहती है नो टोट आपने अफ प्रिया बेमन क्राइभ प्रंजय इंजिनेरिंग ज ONE ऑफ़ए अव इंजमें और आप श्याद गौर्मेंट सर्वेंट भी है, if I'm not wrong. No, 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 I'm not doing a job. कि हमारे पास एक और बच्ची आई थी, उनका सेम प्रोफाइल था, वो उडिसा गौर्मेंट में as a electrical engineer employed है, तो मुझे लगा आप वही है, ठीक है. तो मालविका जी देखिए, geography is a very good option, ठीक है, जोफरी के pros and cons में आपको बता जिता हूँ, रेस्ट, आपकी खुद की call रहेगी कि आप इसको लेंगी या नहीं या डॉप करेंगी, पहली चीज़, पहली चीज़, geography बहुत vast syllabus है, अगर आप उसको लेती है, तो आपका GS paper 1 में, GS paper 3 में सीधा सीधा फायदा मिलेगा, दूसरा फायदा आपको इसको आपको मिलेगा, आपको कम से कम 30% syllabus आपका cover हो जाएगा, फिलेंस का almost cover हो जाएगा in the first instance, दूसरी चीज, geography is a technical thing, अगर आप लिखेंगे तो number मिलते हैं, no doubt number मिलते हैं, अब आते हैं कौन पर, जोग्रफी सबसे सारे, अगर 15,000 बच्चे करीब, अगर optional mains का examination दे रहे हैं, तो करीब 5,000 बच्चे है, 4,000 बच्चे जोग्रफी से खेले होते हैं, तो national से बात है, cutting cutting edge competition हो जाता है, जोग्रफी इतना बड़ा domain है कि उसमें questions, नए questions बंदे की हमेशा संभावनाय रहती हैं, जोग्रफी का question paper से पिछले 5 साल के जो मैं देखता है हूँ, optional game, बहुत depth में ले जा चुके हैं, तो आपको जो करीश कंडी पड़ेंगी, बहुत depth में जाए कंडी पड़ेंगी, और ये कम से कम 3-4 महिने आपके लगेंगे इसके अंदर, इसके लिए जो basic books मैं आपको, मैं जो बच्चे बैटने के लिए के लिए जो बच्चे बैटने के लिए को कहीना कहीन से psychology से graduate होते हैं, ठीक है, psychology जो बच्चे लेते हैं, out of the interest लेते हैं, मैं बोलता हूँ, psychology पड़ो, पर एक बद सेलेक्शन करा लो, उसके बाद पड़ो, psychology में अगर आप psychology background से नहीं आ रहे है कि psychology में कही तरह की cognitive theories होती हैं, और जो बच्चा युनिवस्टी में पड़के आ रहे हैं, और आप खुद से optional से यार कर रहे हो, दोने में डिफरेंस नहीं आ जाएगा, आप समझे इस चीज़, यह technicality आप समझे है, काफी बच्चे psychology को लेके मेरे से question पूछ चुके हैं, including Richa जी जो अभी RS Dubeji के profile से यहां पे added है, इन्होंने भी उससे पूछा था, आपके सामने जो बच्चा बैठा है, जो आपका आपका जो competitor होगा, कौन होगा, वो कोई ना कोई किसी college का graduate होगा, जिसने तीन से हर साल, तभी अच्छे ते पड़ी होगी, कोई और optional दिमार्ग में हो आपके, जी सर, sociology, sociology, very good, in fact, in fact, better than, better than geography, sociology में सबसे अच्छी बात क्या है, कि दो महिने, दो से सबा दो महिने में cover हो जाएगा, पहली चीज, दूसरी चीज, आपका GS paper 1 में Indian society आएगा, वहापे आपको help करेगा, GS paper 2 में आपका social justice आएगा, वहापे help करेगा, GS paper 3 में economic development के सबस्क्राइगा, वहापे आपको help करेगा, GS paper 4 में moral thinkers आएगे, वहापे उनकी theories काम आजाएगी, essay paper में एक ऐसे definitely आपका sociological base से होता ही होता है, ठीक है, तो आप देख सकते हैं, इसका prelims में कोई फायदा नहीं आएगा, बट mains में बहुत फायदा आएगा, दो महिने में cover हो दो मेन में कोई हो जाता है, शोशोला जी? Books, क्या क्या follow करने पड़ेंगे? स्टनि-वार थी NCID 1112 class है, और उसके बाद के लिए आप मिर से परसंगी का Alricornu कर सकती हैं, और रहों कोई सब्सक्राइस से कटेढ़े ? काline PR ञ Mes tools कindo, प्रीजव और कोई में मेर से अभी दिससे करना है ? 對不對 selfiman assaulted educational trainings बहुत शांदार सब्जेक्त है पर साथ-साथ बहुत बड़ा है और पोलिटल साइंस के बाटए से कर पार्ट है पीस अई आयर वोलते हैं इसको पॉलिटिंगल साइंस अन इंट्रनाशनления comportation तो हम लोग रहते हैं उस country में जहां पे हमारे मोदी जी हमारे प्राइम मिनिस्टर है ठीक है और जिस आप से 5-6 साल के अंदर हमारा जो डाइनमिक चेंज है जो हमारे से साइन ये सांफ सब्सक्राइल है लाक जुसा ठीक हैं उसके पास चार अप्षं निकलकर आते हैं अगरीकल्च्र, एंःपलाजी, जौलाजी, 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 बॉर्ट etcetera, łट ये चार प्रे। सब्सक्राइब बढ़ी बस आपको जो है अपनी अपने अपने जूह अपने जरी ओड्रीज से बोलते हैं जिसको बोलते हैं अपने अपने अखें थीसी डिदिग्री ओखोलकर रखना है और कही नहीं से आपने जो होते है, जो पैटन है UPSC का जो जिस पैटन मोगों पेपर पूछ रहा है, उस पैटन को डिगोड करने कोशिश कीजिए पेपर आराम से काली फाय हो जाएगा, बहुत आराम से क्वालिफाय हो जाएगा. अभी आपको जो फोकस करना है जो भी बच्चे इस तक नहीं हटने वाला अगले 2023 तक वो एक्सपेक्टेशन नहीं है पर 2024 में जो बच्चे पेपर देने जा रहे हैं वो अपने GS पर धियान दे अभी क्लियर होगे है बिटा सर्कॉमर्स अगाउंटेंसी विशान अपकर आपको निटार्स हैं और आपकी कॉमर्स अगाउंटेंसी बहुत जबरदस्त हैं तो आप लीजिए उसको कोई दिक्कत नहीं नंबर बहुत अच्छे आते हैं इसका एकी तरीका है पिछले पाँचे साल के पेपर को पिंट यूपीसी दॉट जी यूवी दॉट आइन पर आइन पर आपको सिलेबस मिल जाएगा उस पो सिलेबस को देखो सिलेबस को पड़ो अच्छे से उसके बाद देगा डिजिजिएंट क्लियर इनी मोर क्वेश्चिन और इसा क्यों सर मेरा इंटर्स सादा हिस्ट्री में हैं इ आपके पास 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 आपके पास आपने पढ़ाई करी है खुद से करी है जो आपने सीखा खुद से सीखा यह चीज में अगरी करता हूं इसलिए आप उसके जारे है तो जादा अच्छा रहेगा कि आप इन दोनों सब्जेक्स को फर्स्ट प्रायटी दें ठीक है पबैट को भी दे सकती है पॉल स सब्सक्राण साथ तो कि आयार कंशनर कंद है भूस जबरड़त सरीके से होता है नहीं पास एक क्वेशन बोलते अब लिखे आऊगे आपका चेकर बैठा है उसने पड़ा रिवलुशनरी नंबर किसके कटेंगे इस नंबर आपके कटेंगे ना और यहां पर अगर आपका अबर कम हो जाता है अगर आप 1000 रैंक कि रैंक करीब तो चुप आपके तो नहीं कर सकते हैं अगर आप कर सकते हैं तो कर लो मैं आपको पूरा गाइड कर दूँगा क्योंकि मेरे पास फर्स्ट जब मैंने इंट्रिव्यों पेर किया थे मैंने हिस्ट्री ऑप्शनल से भी पढ़ाई करी थी थी इस्ट्री ऑप्शनल पूरा पढ़ा हुआ हुआ है तुम आपको पूरा है यूप्सी डॉप्सीट बताई यूपी एसी डॉपी दॉपीज डोट आइन यूपी एसी की यूपीशियल वेब साइट इस पर आपको से लेवस मिल जायागा पूरा ठीक है एनी मोर थी जोन ऑप्सिनल कोई और ऑपस्टनल पर कोई और है कोई ओप्षानल पर कुश्ट्ञन है किसी को klar है आगे चलते हैं अब अगला है किरिशनां इट वर्जन अधि मैं एस पेपर इन कमरैंट नेकर सीट करेंगा करेंगा देन मफफिन जसा दि ग्कूर मैंने लुटम AUDIENCE आपको बने समझा दिया क्या है ठीक है अभी मन्यू सोनी सर आप परिशान मत हो यह यूर अंडर माई गाइडन्स आपकी कोई चीज को किसी भी चीज में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी डोंट वरी ठीक है डोंट वरी अबाउट इस इस पर में डर ज्यादा दर बहुत बु सब्सक्राइब कर सकते हैं कोई दिकत नहीं है अपाइल पूछ लिए मैट्स आपका बैग्राउंड क्या है पाइल जी आप है और रजा तकी जुर्ट की कासरा पर इससे लिए बनार पिखक्न संगरे बेगर घुवाटा है पी एकम क्पिती तो कि मेंत हैंग थी था को मैद में कित्व एक्षा अप्रई र dirig वर्यत को एकिन आप सबसे बहु ter्वर सबदोन आप लिएका त तरीका एस Audio पाईल जी आप UPSC.gov.in पर जाएंगे में चल्लेबस डाउनलोड कीज़ेए और फिसले पांची साल के पपर आउनलोड कीज़ेए उसके बाद क्या होता है आते है आते हैं पैना आते हैं इसे तो उन सब का प्रिंट आूट यह ओनलान मत करिएगा ऑनलानी पर पढ़ने के जितनी चीज़ नहीं आती उसको किसी और कलर से हैलेट कर दीजे थीज़ ये, उसके पास जो चीज़ नहीं आती है, उस पर फोड़ा सा आत्मस चिंतन कीजिए, फोड़ा से इंट्रसपेक्ट कीजिए, क्या आप उसे कर सकती है की नहीं कर सकती है. अगर कर सकते हैं तो Maths Optional सच्छा कोई option नहीं है, Maths Optional में बहुत अच्छे नंबर आते हैं, बहुत fantastic नंबर आते हैं, और अगर नहीं अगर रिक्त हो, तो मैं भी नंबर डालूँगा, आप मुझे contact कर सकते हैं, आपके help लिए ठीक है, हाँ जी, आगे चड़ते हैं, पूजा पूचा जाता है, ठीक है, प्रकाश कुमार जी, आप कहां पर है, अपना question एक बार में से डेक्ट ली पूछिए, आपका जो question है, मुझे समझ नहीं आ रहा, प्रकाश जी, आप है क्लास के अंदर? हाँ जी, प्रकाश नाइक जी, पूचिए, क्या question है, प्रकाश जी, प्रकाश जी, क्या जी, प्रकाश जी, प्रकाश जी, प्रकाश जी, आपकाम, हाँ जी, प्रकाश जी, नर्सिंग में क्या है, तो is it possible to give a EPSC exam, that is nursing degree, आपके रिकनाइज उनिवरस्टिर से तो हैं ना, हा तो फिर आप sociology क्यों ले रहा हूँ नर्सिंग background से हो तो biology तो पड़ी हो गया आपने तो फिर आप sociology क्यों जाए अप anthropology, agriculture, botanizology देखो इन में से देखो कोई भी बट sociology also our paper देखो जो बच्चा sociology ले रहा और उसके पास एकर background बच्चे का biology का है तो मैं उसको anthropologist suggest करता हूँ क्योंकि दोनों ही जोनों ही चीज़ उसकी address हो जाती है इसके अंदर उसका shock भी पूरा हो जाता है और उसके skill भी काम आ जाती है और यहां पर हम ही sociologist या anthropologist बने नहीं आया है यहां पर हम civil servant बने आया है और जो भी रस्ता में जल्दी पहुचाएगा उस तक हम आउस तक पहुचेंगे इस एट clear Prakash एक बर एक बर एक बर anthropology को भी देखिएगा प्रीज थीक है देन अप्टर हमारे पर प्रकाश जी है प्रकाश जी का हो चुका है सुनल सिंग ने पूचा साइन्स एकॉनमी बुक वाथर साइन्स की कोई बुक नहीं होती है सुनल जी आप है क्लास के अंदर सुनल जी अपना माइक कर म्यूट कीज़े प्लीज सामने आईए साइन्स के लिए कोई साइन्स के लिए साइन्स के लिए साइन्स दो तरह से आती है ऄते हैं एक होती है जहें साइन्स का हुच अटिकोर साइन्स कि करता हुए साइन्स क्याप पूरा पढ़ो है उसके बाद आपके दो या तीन सवाइल निकलते हैं आपका बेक्राउंड क्या है सोनल सब्सक्राइब कर रहे हैं सब्सक्राइब कर रहे हैं सब्सक्राइब किसी काम के नहीं है तिरी सारी किताबे पढ़ोगे आपको एक सवाल और दो सवाल फशेंगे ठीक है पढ़ना है तो 11-12 की NCRT पढ़ो जिसके अंदर आपको Human Anatomy आप सभी लोग नोट कर लीजे Human Anatomy, Nutrition and Disease तीन चीज़े पढ़नी होती है Human Anatomy, Nutrition and Disease वैसे भी में को लगता है कि जितने भी जितने भी लोग हमारे कंट्री में है वोल्ड में जितने भी लोग है उन सभी को यह सारे चैप्टर पढ़ लेने चाहिए उनका medical expenses over the life कम हो जाएंगे बहुत इंपोर्टन चीज़े हैं इसके इंदर थीक है Economy के लिए आप रमेश सिंग जैस सर की बुक आप फॉलोव कर सकती है पर रमेश सिंग की सर की बुक इतनी मोटी है करीब 900 पेजें से उसके अंदर हमाई टाइम पे 800 पेज होते ते अब तो मैं को लगता 900 से जादा हो गया होंगे तो इतना पढ़ने की जरूत नहीं है आप एक काम करिए है आप हमें कॉंटाक किजिए हम आपको नोट प्रवाइट कर देंगे ठीक है हमाई नोट सफीशेंट है हम एक नोट से बहुत क्रक्स में है और बहुत अच्छे तरीके से बंढ़ाफ्टर आप अब एकॉनमी दो तरीके से आती है बत्चो सारे भच्चो ध्यान सुनलोग पर बताने जा रहा हूं एकॉनमी दो तरीके से आती है, एक होते एकॉनमी, एक होते एकनॉमिक डेवलेप्मेंट, दोनों में फरक कोई बताएगा? एकनॉमी देवलेप्मेंट में एकनॉमी में एकनॉमी में चाहिएगा? एकनॉमी में चाहिएगा? सब्सक्राइख एकनॉमी में खिर्फफ़ा है? I think she is not here, मुझाद मेरी वाद निया उनके पास? अरे चाहिएगा Hello, hello, yes sir. Please continue. आपके क्या कहना चाहिए उसकंदर कि आप प्लान कर रहे है, पॉलिटी को लेकि क्या प्लानिंग थिए, आपके बताईए? सर एंट्रोपोलोजी और सोशोलोजी में था मेरा सर आज बाती थी मेरा साइंस ठीक है अब क्लियर हो गया चीज आप क्लियर है बिटा सारी चीजे ये सर थोड़ा माइंड मेक पूर है अब करने को बोला उसे एक्जिव्ट कीजिए पूरा माइंड एकना क्रिस्टा क्लियर हो जाएगा आपका बिल्कुल क्लियर हो जाएगा ठीक है अब क्लास में है और आपके अडिटी नहीं हो तो मुझे क्लास से आपको उटाना पड़ जाएगा प्लीज इस बात क्लास में हो तो मुझे आपको अटाना पड़ जाएगा स्था आप प्लीज इस बात को समझे है स्थिक्योटी कंसर्म होते हैं हाजी हाजी बता है हलो हलो अब कर दिछा आउं अभी मेरे फार ने जो इन आपके लिए हैं तुर रिचा आप जो है गाइडेंस ब्रक्राम के लिए देखें हमारे गाइडेंस प्रोग्राम जो चल रहे आप शार जॉब करती हैं जहां तक मेंदेंस्द परोग्राम के रहें पोरी के पूरी हम आपको भात बेनेफीट देगी करीब बारा मिने का प्रोग्राम का जो बच्चे गाजियवाद में रह रहे हैं जो आजपास के बच्चे उनके लिए जो वह तो ओफ प्लाइन का पूरा चोंगी इसके अंधर हम आपको सारे नोट सारे वीडियो लेक्चर का बैककप सारा ठरह-ठस सारे चर टर spor के पास प्रवाईड करते हैं और आपको जो है टाइम लाइन के साथ साथ आपका पूरा syllabus कवर कराते हैं, जिसके अंदर सबसे इंपोर्टन कॉम्पोनेंट होता है, एससे राइटिंग और आंसर राइटिंग, ठीक है रिचा जी, I think मैंने आपका आंसर को, question को address कर दिया है, इमानची जोहान, yes, आप most welcome है, आप हमारे contact कर सकते हैं, आप हमारे office के number कर सकते हैं, और आप हमें join कर सकते हैं, रिचा जी, admission के लिए आपको हमारे numbers पर contact करना पढ़ेगा, मैं आपको numbers अभी दे दूँग, आप हमारे numbers पर contact कीजिए, या फिर हम आपका data हमारे पार से हम आपको खुदी callback कर लेंगा, हमारे team callback कर लेगी, तो हमारा जो course है, okay guys, यह सारे questions हो गए, अभी कोई और question बचाएगा, ठीक है, तो रिचा जी आपको अगर यह guidance program join करना है, जहां तक मुझे याद है कि आप गुडगाओं से हैं और आप working है, साथ-साथा पड़ाही करना चाहती हैं, तो आप most welcome है हमारे उसमें, बहुत reasonable cost में हम बहुत अच्छी service provide करते हैं आप सभी बच्चों को, वैसे मैंने कोशिच करी है कि बहुत सारे questions को मैं आपके address कर दूँ और कर भी पाया हूँ, एक question Sandeep Kumar जी का रह रह रहा है, Sandeep जी आप हैं, प्लीज एक पर अपना hand raise कीजिए Sandeep जी, Sandeep जी कहां पर आप हैं, एक बढ़ ठेरो, शुबम चौदरी जी welcome, अब यभी आए हैं, Sandeep जी आप हैं, प्लीज एक पर आप कोछ अक्टिविटी कीजिए, ताकि मैं आपको धूंड पाऊं, ओके, इशान आपका कोई question था? सर आपको online एक्टिविटी पढ़ाते हैं, कौन किसने, सर उसके ID से सोनल लेता हैं, आपको नौ बजे शुरू होती हैं, साड़ास बजे खतम होती हैं, और अभी हम लोगों ने यह जो कोर्स है, स्पेशल डिजाइन किया है कोविड के बच्चों के लिए, और online lecture हम इसले चला रहे हैं, क्योंकि कोविड है, हम online lecture सान 2017 से हमारे online lecture चलते हैं, में आते हैं और बहुत लोगों को फायदा होता इसके अंदर, तो उसकी फीस बेटा, उसकी 40,000 फीस फीस है, उसकी online lecture की, जीस के पूरे प्रोग्राम की, अभी हमारा कोश्ट चाहती है, तो आप हमें कॉंटक कर सकती हैं, हमारे नंबरों पर, रजनी जी, आप जॉइन करना चाहते हैं, हमारा batch शुरू होने वाला है, अभी 28 के आसपास, तो हम आपको intimate करेंगे, और आपको जॉइन करना हो तो उसके पहले आपन भी formalities पूरी कर लीजेगा, ठीके बच्चों, आप लोग के पास और कोई भी सवाल हो तो प्लीज मेरे से पूछ लीजे, बहुत सारे questions को मैंने अड्रेस कर दिया है, और और भी इतने questions उनको भी address कर दूँगा, बताइए, कोई और question है आप लोग के पास, या आप लोग satisfied है, इशान मितल, go ahead, जैसे commerce और economics, इन दोनों मेंसे, एक मिनट उख जाओ, तो इन दोनों मेंसे क्या चूज करें, या फिर कैसे करें सर, किसी बच्चे को नहीं बोलता करने को कि उसमें डाइनमिसम बहुत बहुत जादा डाइनमिक होता है, बहुत जादा डाइनमिक होता है, कॉमर्स में जाओ, यह इक्वेलेंट बहुत अच्छे नंबर मिलेंगे, बहुत अच्छे नंबर मिलेंगे, हाँ सर क्योंकि कॉमर्स के अंदर सर, टैक्स हो गएर अभी एसर मैंने भी देखा, ठीक है सत्य निरान आप पोछ रहें पेपर कब होगा, अगले साल पेपर है 27 जून को, ठीक है अभी आप लोग बहुत अपल टाइम है, अगर आप लोग अभी हमें जॉइन करते हैं, तो हम गरेंटी दे सकते हैं कि आपके सारे सारा पेपर हम कॉलिफाय करवा देंगे, और बहुत अच्छे से क्वालिफाय करवा देंगे, तो मैं आप लोग यही बताना चांगगा, कि हम लोग कही तरह से आपकी हल्प कर सकते हैं, जो बच्चे हमारे आसपास से हैं, कि गाजियाबाद से जो बच्चे हैं, दिल्ली से जो बच्चे से वह हमारे पास आके offline classes जॉइन कर सकते हैं, इन फैक्ट एक आपकर काफी लोग Air Force के हमारे पास आते हैं नतीज जी आते हैं, इक उतरा खंड के एक बच्चे हैं, मुझे हिमांचु हमांचु बच्चा है वो आता हमारे पास ठीक है ? तो इवनिं में पूछ ना नमबर आप हमें शेयर करा हूँ गाइस पंकर नायक सर आयम करेंटली वरकिंग इंडिन रेलवेस और मुझे पता रेलवेस में क्या को पंकर जी कहां पर आप है तो आप आपकी पोस्ट क्या लोको पालेट वो ना तो यह जो भी ट्रेन अस टाइम पर आपको बस उसको शुपरवाइस करना होता बहुत अच्छे से पर मैं यह नहीं कहुँगा कि मैं भाया मैं यह नहीं करना है यह पढ़ाई करो ठीक है मतल्ला अगर अपने शेड दिन का रहता है था है तो यह नहीं होता है और से अधे में उरिशा जाहरा पाला सुर्समें नहीं पूरिशा महीं रहता हूं मैं यहां प्लीज यह नमबर शेर कर रहा हूं तो नमबर शेर कर रहा हूं ठीक है आप दोनों में से किसी से बीजिए बीजिए कॉंटाक कर सकते हैं ठीक है एक मिन ठीहरी है यहां पर मुझे बंद करना पड़ेगा कि आप लोग प्लीज एक बार नमबर लिख लीजिए यहां पर कुछ चैट में प्रॉब्लम आ रही है तर रजनी जी आप पूछ लिए कि आप मुझे अच्छार में ठाई तरीक से बैस चुरू हो रहा आप उसमें कोशिच कर रहा हूँ बट यहां पर कुछ एक मिठेरी अब शायद हो जाएगा आगे नमबर आपके पास आप सभी के पास आगे मेरे एक नमबर अमरा दूसर नमबर भेज रहा हूं मेरा दूसर नमबर जो इसके इंदर यह वाट्सेप पर भी है ठीक है यह मेरा आपको टाइम मिले कर नौ 9.30 के बाद मुझे कॉल कर सकते हैं और मेरे से चोड़ सकते हैं ठीक है और पंकर जी आप मेरे से परस्नली बात कीज़ेगा आपका प्रवलम कुछ ऐसा है कि वह किसी और का नहीं है ठीक है तो आई विल गिभी यू तक आपको आपकी जो आपकी हम लोग 28 से अपने नए बैच शुरू कर रहे हैं GSK जिसके अंदर online classes and guidance रहेगी अभी हम लोग offline operate नहीं कर रहे हैं क्योंकि COVID का में हमार पास अभी permission नहीं offline run करनेगा बट हम लोग अपनी online classes जो है शुरू कर रहे हैं 28 से और मैं चाहूंगा गर जो भी बच्चा हमें जोइन हमारी बहुत बहतर होती हैं अगर आप ज़्यादा जानना चाहते हैं तो Google पर जाके गाजेबाद IS Academy को सर्च कर लीजें और वहां पर हमारे रीव्यू से एक बार प्रीज देख लीजे बच्चे हमारे बारे में क्या कह रहे हैं ठीक है ठीक है गाइस एनी मोर क्वेस्टेंस अगर आप गाइड़े प्रोग्राम ले रहे हैं तो 40,000 शुरुवात हो जाती है और अगर आप जाते हैं जाते हैं जीएस प्रोग्राम में तो 75,000 तक जाती है ठीक है जीएस की में बात कर रहा हूं डिपेंड करेगा कि आप कौन सा कोर्स ले रहे हैं और कैसे उसको का बंदल चले जाएंगे, 20 उसके नदे प्रिंटी बॉकलेट होंगी और उसके बाद एक मेंटॉर आपको अलोट कर दिया जाएगा और वह मेंटॉर क्या करेंगे, वह मेंटॉर आपके पीछे पढ़के आपका सारह सलेबस पूरा कवर कर आएंगे दिपक जी, आपको हर च टार्गेट दिया जाएगा, टार्गेट जैसी पूरा हो, आपको टार्गेट से टेस्ट लिया जाएगा, ऐसे करते करते आपका GS का पूरा कोर्स हम त्यार करवा जाते हैं, ठीक है, इसमें essay writing, answer writing, पसनाय development program, तमाम और video course, आपके notes, current affairs, test, सब कुछ रहता है इसके अंदर, ठीक है, बस classes नहीं होती है इसके अंदर, और अगर इन सभी चीजों में आप classes चोड़ देंगे, तो वह हमारा offline program होता है, ठीक है, तो यह हमारा guidance program, यह basically उन लोग ले design है, जो बच्चे दिल्ली NCR के बहार के हैं, ठीक है, आप तो हमारे podosi हैं, हमारे office दादा दूर नहीं है तो आईए किस दिन बैठके बाद करनेंगे, ठीक है guys, एनी मॉर जाएगी, अगली साल UPSC का के लिए वो डालना चाहरी हो, और उसके दिर eligibility चाहिए है, 21, तो भी नहीं टाल सकते हैं, 21, 2021, 20, 20, दो अदर बाइट से पहले न दे पाओ गए paper आप, यस अरे नहीं हो गया, ठीक है, okay sir, guys, सारे सब सब के डाउट क्लियर हो गए, I hope मैंने सब के डाउट को मैंने, रिच्चा जी जोईन करने हो कह रही है, प्रिंसी जोईन करने हो कह रही है, most welcome, रजनी जी आप भी जोईन करने हो कह रहे, most welcome, काफी बच्चे हैं जोईन करना चाहते है, सीमा जी आप भी most welcome, आप सभी लोग आईए और जोईन कीजिए, आप सभी लोग को बहुत बेटर रिजल्स मिलेंगे, नमबर मेरे personal number से हैं, आप लोग के पास चले गए हैं, अगर मैं फोन ना उठाओ, मैं फिर से बतानों, तो मुझे WhatsApp ड्रॉप कर दीजएगा, आपका reply ज़रूर आजागा 3-4 गंटे के अंदर, this is my guarantee, is that clear everyone, कोई question है और कोई बच्चा कुछ पूछना चाहता है, please tell me, तो shall I terminate this seminar, okay, bye bye, good night, take care, सब लोग कोईट से बसके रहे हैं, ठीक है, subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest update, or visit our website, thank you.